दोस्तो ये आज मैं आपको वर्ने केलिपर की रीडिंग पढ़ना सिखाऊंगा तो इसके बारे मैं थोड़ा बता दूँ ये जो वर्ने केलिपर है एक होता है एमेम में और एक होता है इंचीज में और ये जो हमारे पास है आज वर्ने केलिपर इंचीज में ठीक है तो इंच तो आपकी सेवन तो रीडिंग है एट तो ये टोटल रीडिंग तो में आपने जब भी वर्णियर के लिपार की रीडिंग लेनी है तो सबसे पहले उसके आपने एरर चेक करना है जीरो सेट करनी है और ये जीरो आपने डैल की हाथ सेट करनी है और हाथ से सेट करके जीरो करके इसका ये लाक नॉट होता डैल का ठीक है इसमें आपने ये लाक नॉट टैट कर देना है फिर इसका आपका ये आईरेन भी निकल गया और जीरो भी सेट हो गया तो आगे मैं आपको बता दूँ यह इंचीज में है तो यह जो स्केल है यह आप देखने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस पे एक बड़ा सा उन्होंने निशान दे दिया मारक दे दिया मतलब यहां तक एक इंच हो गया एक इंच तो एक इंच को दस इस्सों म है यहां पर एक जो है यह 100 ठाओ है तो जोंगे एक इंच में हजार था होते हैं और Хजार था ठीक है और एक का उन्होंने एक तो मैं आपको रीडिंग इसकी पढ़नी सखाँ आपने अगर एसे रीडिंग लेनी है तो आपने ये देखना है एक दो दो वाली लेड नजर आ रही है फिर आपने डायल पढ़ने है ठीक है आपका दो और यह आपने डैल पढ़ना है डैल है हमारा तकरीबान 14 पर सही है तो आपका यह हो गया 200 200 थाओ और 14 मतलब 214 थाओ आपकी यह reading आ रही है इस वक्त सही है तो यह जो एक इंच है आपका पर गेंपल यह एक इंच है इसको यह आपका हो गया एक इंच बराबर 1000 थाओ ठीक है और एक इंच बराबर 1000 थाओ एक इंच में 1000 थाओ और यह एक पूरा जो डैल का पूरा राउन सरक्ट है इसमें 100 थाओ है मतलब यह पूरी जब यह आपकी यह निटल पूरी ऐसता ऐसता जैसे पूरी जब अब एक सरक्र पूरा कर जाएगी तो इदर आपका 100 थाओ कम्पलीट हो जाएगा ठीक है तो ऐसे यह बिलकुल एजी है इतना मुश्किल नहीं है आपने सबसे पहले इसकी जो भी वर्णियों रोपास की लिस्ट अकॉंट देखनी होती है ठीक है लिस्ट अकॉंट डैल के 5001 इंचिस इसलिए इसके ओपर लिखा हुआ है 5001 इंचिस का मतलब है वन थाओ जहांपे यह रिडिंग होगी 5001 तो यह इंचिस में आता है मतलब एक थाओ यह कम से कम एक थाओ की वो एक थाओ को मियर कर सकता है जो mm वाला होता है वो 1 वो होता है 0.01 mm और वो उसकी होती है लिस्ट अकॉंट 0.1 या 0.2 या 0.5 ठीक है तो यह 1 थाओ एक थाओ बराबर है 0.0 0.25 mm मतलब एक थाओ में धाई मेकर होते है 0.025 बराबर एक थाओ है इंचीज में पहले काम होता था लेकिन अब ज्यादा mm में काम होता है लेकिन बहुत सी जगहां पर अभी भी इंचीज में काम हो रहे है इसलिए वहां का टूल भी इंचीज में है तो यह जो इसका स्केल है ठीक है आपने जो यहाँ पर भी रिडिंग लेनी है यह आपका रिडिंग का जो आप यह लॉक कर देंगे तो फिर आगे पिछनी जाएगे तो यहाँ पर आगर आप पढ़ेंगे तो कितनी रिडिंग है सही है आप थोड़ी देर आप पढ़ें सही है मैं बाद में बताऊंगा ठीक है यहाँ पर कितनी रिडिंग आ रही है यहाँ पर एक बड़ी लेन पर आ गया तो चलो ठीक है या ड्यल की रिटिंग पढ़नाई है ड्यल की एक 41 पे एक इंच 41 honour आपकी रिटिंग कारी यह इस वक। ठीक है इससे आप किसी चीज का इन्ले डाया भी ले सकते हैं डिप्त गैज यह सहिए स्चाहिए किसी चीज तो ये बाल पेन के रिडिंग ले तो आप बता है मुझे कितनी आ रही है ठीक है थोड़ी दिर देख लें सही है मतलब जे चार वारी लाइन नजर नहीं आ रही अभी तक सही है तीन वारी लाइन से आगे करा से लेकिन चार नजर आ रही लेकिन चार की लाइन नजर नहीं आ रही यहाँ पर एक चार की लाइन आएगी ठीक है वो नजर नहीं आ रही तो यह है तीन सो सतर थाव ठीक है तो ऐसे आपने पढ़ना यह नहीं कि आपने एक इनसा चार वाला नजर आ रहा है तो यह चार को वह आपने चार पढ़ देना नहीं यह तीन सो सतर थाव पढ़ा जाएगा अगर चार वारी लेंड वाजर नजर होगी तो आप चार को चार पढ़ेंग जैसे कि अभी मैं आपको पता दूँ चारवारी लाइन कैसे वादर नदर आएगी यहाँ पर रीडंग होगी तो अब आप कितनी पढ़ोगी रीडंग यहाँ पर देखें ना चारवारी लाइन वाद थोड़ी थोड़ी अलकेल की नदर आ रही है और यह भी डैल भी आपका जिरो पर आ गया तो यह 400 थाओ हो गया है ठीक है तो यह इजी है बिलकुल इजी है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताके मैं अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पुचाता रहूं ठेंकियो दौा में याद रखना अल्ला आफिस